सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 32, and it is only for class 6 students. It has taken from the subject science and we will learn and understand and revise the chapter components of food in this worksheet. So students, आज की इस worksheet में हम इस चैप्टर को रिवाइज कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, लास्ट worksheet में भी हमने इस चैप्टर के कुछ पार्ट को, कुछ टॉपिक को हमने रिवाइज किया था। तो आज की इस worksheet में हम क्या रिवाइज करने वाले हैं? हम रिवाइज करने वाले हैं जो कंपोनेंट्स ऑफ फूड हैं उनका क्या काम है, कुछ लिमिटेड वर्ड्स में उनके बारे में जान लेते हैं कि आखिर वो करते क्या हैं। So let's start and understand with me. So सबसे फर्स्ट जो कंपोनेंट है विच इज कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट जो है वो एनर्जी गिविंग न्यूट्रिएंट्स हैं, यानी वो हमारे बॉडी को एनर्जी देते हैं। देन प्रोटीन। प्रोटीन याद है ना, प्रोटीन को हम बॉडी बिल्डिंग न्यूट्रिएंट्स भी कहते हैं, यानी हमारे शरीर की वृद्धि करने में, हमारे शरीर का बढ़िया से डेवलपमेंट करने के लिए प्रोटीन बहुत जरूरी है। देन फैट। फैट क्या करती है? Fat nutrients used as energy source in our body. Fat भी एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो कि हमारी बॉडी में एनर्जी सोर्स का काम करता है, यानी वो हमारे बॉडी में क्लब हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, और जब हमें एनर्जी चाहिए होती है तो वो एनर्जी में चेंज हो जाता है। Then vitamins and minerals. Vitamins and minerals required in small amount for the normal functioning of our body. जो विटामिन्स और मिनरल्स हैं वो किस लिए ज़रूरी हैं? एक तो वो बहुत थोड़े अमाउंट में ज़रूरी हैं, कोई, अ, उनका एक्सेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं होती। ये हमारे जो नॉर्मल फंक्शनिंग है, हमारी बॉडी के जो नॉर्मल फंक्शंस हैं, जो काम है हमारी बॉडी के, उसके काम ये आते हैं। And last but not the least, water. Water तो हम सबकी ही नेसेसिटी है, हम सबकी ज़रूरत है। वाटर, वाटर क्या काम करता है? आप बताइए वाटर क्या काम करता है? तो वाटर जो है, अभी हम आगे इसके ऊपर एक बेस क्वेश्चन भी है, तब हम इसको समझते हैं कि वाटर क्या करता है। इतने आप सोच के रखिए कि वाटर क्या करता है हमारी बॉडी के लिए।
So first question is choose the correct options in each. Proteins are, protein क्या होते हैं? एनर्जी गिविंग होते हैं, बॉडी बिल्डिंग होते हैं, डिजीज फाइटिंग होते हैं या ऑल ऑफ द अबव होते हैं? बताइए। Proteins are, yes, B option is right option, body building food. वो हमारे बॉडी को बिल्ड करते हैं, बनाते हैं, उसका डेवलपमेंट करते हैं। Then starch, starch is an example of, example of protein? No. Fat, mineral? No. Answer is C, carbohydrate. देखिए कार्बोहाइड्रेट जब हम इनटेक करते हैं अपनी बॉडी में तो वो आगे जाके स्टार्च में वो जो है टूट जाता है, तो वो उसका स्टार्च बन जाता है जो कि हमारे बॉडी को एनर्जी देता है। Then third is we can test the presence of starch. याद कीजिए हमने ये worksheet में पहले कर चुके हैं हम कि अगर किसी चीज में हमें स्टार्च की प्रेजेंस को देखना है कि उसमें स्टार्च है या नहीं, तो हम किससे उसको टेस्ट करते हैं? आयोडीन सॉल्यूशन, मिल्क, वाटर या all of the above? No, it's iodine solution. Iodine solution से हम टेस्ट कर सकते हैं कि किसी चीज में स्टार्च की प्रेजेंस है या नहीं। और अब वो, अ, इसके बाद जो है स्टेट ट्रू और false for the following statements, यानी आपको बताना है कि ये जो स्टेटमेंट्स हैं वो ट्रू हैं या फॉल्स हैं। अब balance diet is the same for every person, क्या बैलेंस डाइट सभी के लिए एक जैसी होनी चाहिए? नो, इट इज फॉल्स, ये गलत है। Plant food is mainly fibrous food, जो प्लांट फूड होते हैं, पौधों से मिलने वाला भोजन होता है, वो फाइब्रस फूड होता है। यस, वो हमारे शरीर को जो फाइबर चाहिए होता है वो प्लांट फूड से ही हमें मिलता है। It is true. Then proteins are required for repair of worn out parts of our body. तो प्रोटीन्स की, की जरूरत क्या है हमारे शरीर में जो टूट फूट हो जाती है उसकी मरम्मत के लिए? Yes, it is true. Then fats are not, not important part of our diet. क्या फैट हमारी डाइट के लिए जरूरी पार्ट नहीं है? No, it is false. Fat भी जरूरी है, जैसे हर न्यूट्रिएंट जरूरी है ऐसे फैट भी जरूरी है। Then vitamins are required in large amount. क्या विटामिन्स हमें बहुत ज्यादा मात्रा में चाहिए होते हैं? नो, इट इज फॉल्स। जो विटामिन्स एंड मिनरल्स हैं वो हमें स्मॉल अमाउंट में चाहिए होते हैं। देन द क्वेश्चन जो अभी मैंने आपको बोला भी था कि डिस्कस हम करेंगे, think and then write the answer. आपको सोचना है और फिर आंसर लिखना है। जैसे first question is why is it important to drink water though it does not give energy. हमारे शरीर के लिए पानी पीना क्यों जरूरी है जबकि वो एनर्जी तो देता नहीं है? क्या पानी पीने से एनर्जी आती है? बिल्कुल भी नहीं आती है, लेकिन फिर भी वो जरूरी है। क्यों?
Let's see the answer. Our body is composed of 60% of water. हमारा शरीर 60% वाटर से बना हुआ है। Water is very important to drink for many other functions of our body. तो जो वाटर है वो हमारी बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस, बहुत सारे काम करने के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए हमें पानी पीना चाहिए। जैसे कौन-कौन से काम? डाइजेशन के लिए, खाना खाते हैं उसको पचाने के लिए, एब्जॉर्प्शन, किसी चीज़ को एब्जॉर्ब करने के लिए, सर्कुलेशन, सर्कुलेट करने के लिए, क्रिएशन ऑफ सलाइवा, सलाइवा होता है ना जिसे हम लार बोलते हैं, तो उसकी क्रिएशन भी जब हम मुंह गीला रहेगा तभी तो लार बनेगी। ट्रांसपोर्टेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स को एक जगह से दूसरे पार्ट में पहुंचाना। And then maintenance of body temperature, हमारे बॉडी के टेम्परेचर को सही बनाए रखने के लिए भी हमें पानी पीने की बहुत ज़रूरत है। तो it is important to drink water. Yes, याद रहेगा। Then if your friend brings potato chips every day, आपका जो फ्रेंड है वो रोज पोटैटो चिप्स लेकर आता है। What do you suggest your friend about his or her food habit? तो आप उसकी इस फूड हैबिट के लिए उसको क्या सजेशन देंगे आप? देखिए, he is only eating fats and junk food if he eats potato chips every day. यानी इसका मतलब अगर वो हर रोज पोटैटो चिप्स खाता है तो इसका मतलब वो रोज फैट्स ले रहा है, रोज जंक फूड खा रहा है, जो कि आ, सही नहीं होता। He should eat healthy and balanced diet rich in protein, carbohydrates etcetera. तो उसको जो है हेल्दी और बैलेंस डाइट लेनी चाहिए जिसके अंदर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और दूसरे न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए। तो हम उसको यही सजेस्ट करेंगे कि रोज़ रोज़ फैट्स और जंक फूड ना लिया जाए, बल्कि उसकी प्लेस पर बैलेंस डाइट ली जाए, हेल्दी फूड खाया जाए जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, मिनरल्स ये सब चीज़ें उसमें होनी चाहिए। So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते अवश्य रहिए। And if you want to defeat corona virus then please wear a mask. और जब भी पॉसिबल हो, जब भी अवेलेबिलिटी ऑफ वैक्सीन हो, इसकी वैक्सीनेशन अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ थैंक यू वेरी मच।